आपकी जुबान हमारी आवाज देखते रहिए मेरा उल्हाज विभाग के अधिकारियों तथा मनपा अधिकारियों के साथ मुलाकात की और उन्हें दिशा निर्देश दिये किस तरह ट्रैफिक को विवस्तित किया जा सके आईए देखते हैं इसकी एक विस्तृत रिपोर्ट साहीं पार्टी के अध्यक्ष और उप महापार श्री जीवन इद्दानी साहीं पार्टी नेता श्री सुनिल गंगवानी ने उलास नगर में अव्यवस्तित हुई यातायाद समस्या को सुचारू रूप से व्यवस्तित करने हितू मनपा मुख्याले में ट्रैफिक विभाग के वरिष्ट पुलिस कर्मियों वाडनों और मनपा आधिकारियों की एक बैटक बुलाई जिसमें उन्हें दिशा निर्देश दिये गए कि किस तरह पार्किंग व्यवस्ता सुधारनी है पी वन और पी टू को यहां लागू करना है हौकिंग जोन का ध्यान रखना है वाडनों को मुख्य अस्थलों पर खड़ा करना है जहां जहां पर नो पार्किंग है वहां पर गाडियां खड़ी नहीं करनी है और विशिशकर 17 सेक्षन जो मुबाइल बजार है वो वन वे किया जाना है डिवाइडर हटाए जाने हैं और वाडनों को सकती से निर्देश दिये गए हैं कि वो कथित रूप से लोगों से पैसे न लेकर ट्रेफिक समस्या को सुलजाएं, सुधारें और विवस्था बनाए रखें इस आउसर पर साइपाटी अध्यक्ष, शिरीजीवन इदनानी और सुनील गंगवानी ने सभी लोगों को ये निर्देश दिये हैं कि शहर में जो लुझ पुझ विवस्था हो गई है उस ट्रेफिक समस्या को तुरंत सुलजाए जाए मीटिंग में ट्रेफिक विवस्था को पूरे तरिके से सुधार लिया जाएगा जिस पर शिरीजीवन गंगवानी का कहना था कि साइपाटी ने एक टीम बनाई है जिसके सदस्य पूरे शहर में नज़र रखेंगे के ट्रेफिक समस्या को सुधार किया जा रहा है अथ्वा नहीं, वार्डनों की नियुक्ति कहा कहा की गई है, डिवाइडर कहा से अटाय जा रहे हैं, कहा नो पार्किंग है, जहां गाडियां खड़ी की जाती है और किस तरह से पूरी विवस्ता है, इसकी पूरी नजर रखी जाएगी साइन पार्टी ने आम जनता से भी आहवान किया है, कि लोगों को अगर कहीं भी ट्रेफिक की समस्या होती है तो इन ट्रेफिक विभाग के अधिकारियों से मोबाइल फोन कर संपर कर सकते हैं और उन्हें बता सकते हैं कि कहां कहां पर ट्रेफिक जाम है, कहां पर यातायाद की समस्या है उल्लादगर शेर में जो ट्रापिक की समस्या है, रोड पे खड़े है और जो पार्किंग के बारे में जो समस्या है, नो इंटिस के बारे में है जा जा मतलब मार्केट एरिया है वो एरिया में टापिक ऐसी सुलित होना चाहिए और तैसी अम्लब टापिक के बारे में क्या-क्या उपाय उजना करना चाहिए इन बारों में आज उपा महापौर जित हमारे राजी दानी साब उनके दालन में आज मीटिंग हुई है और हम लोग उनको वाही देते हैं कि जल्दी से जल्दी हम लोग इसमें सुदार्ना करेंगे आज जो मीटिंग हो गए महापौर साब की सही में बहुती बड़ीया मीटिंग आरेजी किया है उन्होंने थ्ट्ड़ सा वाडन के बारे में भी डिसकस हो गया है कि वह वाडन दिखते हैं नहीं इसके बारे में तो खैल रखेंगे आगे भी रखेंगे रहते लेकिन अगर नहीं दिखते तो उनका भी फोटो निकाल करा भी जो इसा मिटिंग में हो गया तो उसके बारे में दक्षिता ले रहे हैं मेरे नागरिक से यह आवर नहीं कि जो भी लोग रहेगा वो पीवन पीटू का पूरी तरह से फॉल उप करें वातुक पूलिस यह आपके लिए है आपकी सुविधा के लिए दिया है आपके उपर कोई जबरदस्ति कारवाई करने के लिए नहीं है आपकी इसमें वातुक व्यवस्ता अच्छी रही जाए यह व्यापारी भाग गये तो वहाँ पर कैसा अच्छा यातायात रहेगा इसके बारे में यह नियोजित किया गया armor करानी यह आए है कि ट्राफिक पुली कर्म संक्या में नियोजित हुए उसके मदद के लिए महानगारपाली कर भी थोड़ी सी जवधर आते कि το पीक का और अगर वहांपर हवलदार है अगर वह मांगता है तो उसको दिखाना आपका काम है आपकी जुबान हमारी आवाज देखते रहिए मेरा उलहाज